तो चली शुरू करते हैं हम लोग आज इस चेप्टर का हम लोग एक लास सेग्मेंट में हैं जिसमें हमें स्टेडी करना है ऑप्तिकल इंस्टूमेंट्स तो आप्तिकल इंस्टूमेंट्स में बेसिकली हम लोग स्टेडी करेंगे माइक्रोस्कोप का दो तरह के माइक्रोस्क में जैसा दिख रहा है तो वैसे भी आपने टेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है तो हम लोग आई पे ज़्यादा समय नहीं देने वाले आपको पढ़ना होगा तो आप एक्स्टर नॉलिज की तौर पर पढ़ सकते हैं टेंथ में काफी पढ़ा भी है और माइक्रोस्कोप पढ़ेंगे और टेलस्कोप पढ़ेंगे ठीक तो मायक्रोस्कोप की शुरुआत से पहले में देखना है कि ऑप्रिकल इंस्टूमेंट हमा एंगिल कोई बॉड़ी हम पर जितना बड़ा एंगिल बनाती है माली जी ये बॉड़ी इतनी बड़ी है हमारी आखें याँ हैं इसने एंगिल कितना बनाया इतना बड़ा एलफा किसी जगाप पर कोई बॉड़ी हमने दूसरी घड़ी कर दी तो उसने कितना बड़ा angle बनाया बीचा तो हमारी हम कैसे पहचानते हैं कोई body बड़ी है कि छोटी human eye कैसे पहचानती है हम कैसे पहचानते हैं हमारी आंको पर जितना बड़ा visual angle बनता है यह एंगिल क्या बोलेंगे this is visual angle जितना बड़ा visual angle बनता है हम उसको उतनी बड़ी image बन निखी जारी है आप भी नोट करियेगा the angle which an object subsent at our eyes object subsent on our eyes object subsent on our eyes is called visual angle visual angle किसे केते हैं इसे केते हैं जुआप्जक्ट हमारी आखों के बनाता है in order to see an object bigger the visual angle should be increased अगर किसी object को बड़ा देखना है तो वो कैसा इंगल बनाना चाहिए हमारा इंगल पर बड़ा बन रहा है तो बड़ा दिखेगा और रियल में बड़ा नहीं है बड़ा बनाना तो कोई एससा instrument हम ले पर आपको बना दे तो बड़ा देखने लगेगा अब यही बात हमारे telescope microscope करते क्या है तो telescope and microscope are the aids जिनकी साहिता से जिनकी मदद से to increase the apparent size of the object object real में इतना बड़ा नहीं होता लेकिन इनका apparent size बना देते हैं जैसे आप microscope से अगर चीटी को देखेंगे तो हाथी के बराबर लगने लगेगी बहुत बड़ा enlargement हो सकता है size of the object by increasing the visual angle क्या technique है visual angle को बड़ाना तो हमारी बड़ी simple सी बात इसको तोड़ दिया टुकड़ो में हमने आप समझ पाया होंगे कि visual angle क्या है बड़ी simple सी बात है इशा कि जो object हमारी आको पर जो एंगिल बनाता है उसे मोड़ी अब दूसरी बात हमको इस सीखनी है कि magnifying पावर क्या होती फिर हम आएंगे microscope के उपर तो अगला चो टर्म हमारे पास आएगा उसे बोलेंगे magnifying power कि magnifying power linear वाली आपने पढ़ रखी है वी अपॉन यू वही वाली है उसको तोड़ा और समझेंगे इस technique से क्या बोलते हैं इस technique से कैसे निक्राल सकते हैं तो अभी हम दोग देखते हैं कि magnifying power किसे बोलेंगे हम लोग यह भी बड़ा सिंपल सी टर्मोलोजी है magnifying power किसकी होती है किसी optical instrument की होती है optical instrument क्या होते है microscope टेल इसको और भी बहुत सारे हो सकते हैं तो the magnifying power of an optical instrument is defined as the ratio of the visual angle suspended by the image found by the instrument at the eye to visual angle suspended by the object at unaded or naked eye मतलब एक बार हम optical instrument की मदद से उसको देखेंगे object को image दिखेगा वो image जितना angle बना रहा है उसको रखेंगे numerator में angle suspended by image at eye उसके बाद object कितना angle बना रहा है बिना optical instrument के सीधे unaded eye का मतलब है कोई support नहीं दिया गया है कि naked eye साब देखेंगे अराम से जैसे आप देखते हैं और उसमें जो angle बनाएगा angle suspended by object at eye बस comparison कैसे करते हैं जब दोनों ही चीजें हमारी same distance पर हो कहने का मतलब है कि अगर यहां पर कोई object कोई माली जी image बनी यह lens रखा कि आखें कुछ भी है तो यहां पर इसने एक एंगिल बनाया सपोस्करी यह alpha मनाया तो अगर हमें comparison करना है तो हमारी जो हमारा जो यह image है अगर तो हमारा जो object है ना हम वहां पहुंचाना पड़ेगा पहले तभी तो compare कर पाएंगे एक दूसरे से कि हाँ यह बीटा है कितना चोटा है कितना बड़ा हुआ इसको कहीं और रखें इसको कहीं और रखें तो बात ठीक नहीं होगी comparison की तो क्या चीज ध्यानक नहीं इस concept को पकड़के रखना है कि image तो जह बात समझ में आ रही है image देखा 40 cm दो रहे है तो आपने अपने से 40 cm दूर object रख दिया उसमें क्या दिक्कत अगर रख सकते हैं तो microscope में तो रखी सकते ते टेली सकोप में उसके साथ कुछ नहीं कसटे चांदता रहे देखने उसको कहाँ लाएंगे तो अपने image set कर लेंगे हैं ना लेकिन microscope में तो हाथ में हमारे microscope तो देखे होंगे सब लोग डॉक्टर के यहां भी दिखता है और लाइब में भी होगा उमीद है सब ने देखा है ना microscope तो वह आप उसमें लगाते हैं और देखते हैं तो यह मुद देखेंगे दी इस दी लीज दिस्टेंट और दिस्टिंक्ट लीज दिस्टेंस और दिस्टिंक्ट विज़न हमारी आखों की क्यापैसिटी है ना अकमोडेशन आधी आई है हम छोटा भी देख लेते हैं पास का और दूर का भी देख लेते हैं लेकिन पास देखने का है कि एक limit है जो focal length हमारा adjust होता है हमारी आखों में भगवान इतना शक्तिशाली इतना अच्छा high-tech lens दिया है जिसकी focal length खीच के तान के बढ़ाई आ सकती है salary muscles लगी होती है जो contract होती है या expand होती है जिसकी विज़े से वो पिचकता है या वो stretch होता है लेंस और उससे focal length उसकी बदल जाती है और focal length बदलने से हम दूर की चीज़ों को भी देख सकते हैं और पास की चीज़ों को भी देख सकते हैं यह high technology अभी तक हम लोग नहीं बना पाए इंसान एक ही lens का focal length अलग अलग बन जावे ठीक तो इस lens का लेकिन capacity है कितना contraction किया आते हैं जिसे capital D बोलते हैं जब 25 cm तक आते हैं तो तो आपको दो चीज़े साफ साफ दिखाई पड़ती है distinct least distance कम से कम distance distinct division के लिए लेकिन अगर उससे ज्यादा करीब आते हैं तो blurring स्टार्ट हो जाती है साफ नहीं दिखती चीज़े और ज्यादा ले आएंगे पास में तो एकदम blurring हो जाएगी क्योंकि हमारी capacity नहीं है वहां तक देख पाने हमारी आखों की capacity नहीं है कि हम नाग के पास उंगली रखे हो साफ साफ देख लें अगर कोई देख पा रहा है तो immediately doctor से से concert करे अगर को लगता है कि मैं कहीं भी देख लेता हूं तो तुरंत रात को डॉक्टर से मिल लीजे जाके आप नॉर्मल human being नहीं है कि एनीवे वापस हम आते हैं मजाग कर रहे थे वो कुछ लोग superhuman हो सकते हैं हो सकता आप मेंसे भी कोई हो तो वापस आते हैं मैंनिफाइंग पावर की तरह तो कैपिटल दी समझे ना 25 सेंटीमीटर नॉर्मली होता डिस्टिंक्ट विजन के लिए तो यह मैंनिफाइंग पावर है क्या है मैंनिफाइंग पावर एक ऑप्टिकल इंस्टुमेंट से विज्वल एंगिल जो बना डिवाइड़ वाई बिना उस ऑप्टिकल इंस्टुमेंट के जो एंगिल बना एट सेम डिस्टेंस डिवाइड कर दीजे आ गया मैंनिफाइं इसको निकालने का तरीका इस तरीके से ऑप्टिकल इंस्टूमेंट कितना मैंगनिफिकेशन बनेगा आपको दिखेगा ठीक अब हम लोग चलते हैं सिंपल माइक्रोस्कोप की तरफ तब ही तक दो बाते हम लोग पढ़ चुके हैं एक तो विजूल एंगिल और मैंगनिफाइंग पावर क्योंकि बेसिक लिए में कराना क्या है मैं तो मैंगनिफाई कराना है मैंक्रोस्कोप लगाते है क्यों मैंगनिफिकेशन के लिए ना बड़ी देखनी रहती ही चीज़ा है क्यों बड़ी देखनी है क्यों कि इसका डिटेल देखना हम नेकड़ आई से नहीं देख सकते हो डिटेल है ना चालू पहले इतनी बात को समझते हैं फिर इसको हटा के दुबारा गाड़ी चलाएंगे आगे तो बड़ी बेसिक बात है लिखा हमने इसलिए दे रहा हूं कि आप तीन महीने बाद भी पनना पढ़ते हैं तो आपको कंफ्यूजन ना रहे ये इसी ड्याङ्राम को explain कर रहा है ये इन इसमपिल मा क्रोस्कोफ हो टा हो शौट she का कॉन्यक्ट सब्सक्राइब को बोलते सिंपिल माैक्रोच्प उसकी फोकल लेंज कम होती है है यह लक्ति बात समझ रर्कषिए ना क्वादे लेवग सिंपिल सी जन देखिए ये यह एक लेंस है कि सिंप्ल माइक्रोस्कोप ओला यह आपकी आखें और आखें लेंस के इसमें दूर लग रही है आप पास में रखते हैं आखों को है ना और इसकी जो फोकल लेंथ है इस फोकल लेंथ और लेंस के बीच में अब्जेट को प्लेस किया गया है शोट फोकल लेंस रहती पास में अब्जेक्ट रखते हैं इस अब्जेक्ट का मैंग्निफाइड इमेज ए डैश बीडैश बनता है और यह बनता कितनी दूर बनाते हैं हम लोग कैपिटल दी पर लीज डिस्टेंस फॉर इस्टिंक विजन इससे में साफ साफ दिखाई पड़े बढ़िया दिखाई पड़े ठीक इसी बात को एक्स्प्रेइन किया है दा पोजिशन अफ दी ऑब्जेक्ट यह अब्जेक्ट है भी between BW मतलब between the lens and its focus the lens and its focus इन दोनों के बीच में है is so adjusted इस तरह से adjust करते हैं that the image is formed at the least distance of distinct vision इस तरह से adjustment करेंगे कि image जो मिलेगी है dash B dash वो कहां मिलेगी capital D पर मिले उसको आगे पीछे कर लेंगे lens को अपने हिसाब से from the eye the image is then seen most distinctively क्यों कर रहे है को कि साफ साफ इमेज देखना चाहते है in figure A, यह figure A है, यह figure B है AB is a small object, वो छोटा वाला जो रखा हुआ दिख रहा है वो AB के small object है जिसको आपको बढ़ा करके देखना चाहते हैं placed between a lens L and its first focus F dash, दिख रहा है वो बात समझी थी हम लोग ने its magnified virtual image A dash B dash इसकी जो magnified virtual image A dash B dash वो आपको बंती हुई कहां से दिख रही है at a distance D from the lens वो lens से कहां पर है capital D पर चाहे lens से बोलें चाहे हमने यह arrow यहां तक बना चाहे आई से बोलें क्योंकि lens और आई एक ही जगा है पास से देख रहे हैं न कोई फरक नहीं है वही बात लिख दी गई since the eye is just behind the lens आखे lens के एकदम पीछे हैं the distance of image A dash B dash from eye is also D चाहे lens तक की दूरी माने चाहे आखों तक की दूरी माने दोनों के cases में यह capital दी आएगा तो इतनी बात आप समझेए इसको note कर लीजिए फिर हम आगे बात लिखके आपको explain करेंगे अब हम क्या करेंगे इसकी magnifying power निकालेंगे यह तो इसका एक introduction हो गया एक बात हो गई किस तरह से यह diagram बना हुआ है अब हम क्या calculate करने जा रहा है magnifying power तो यह copy कर चुके हैं आप अच्छा कर लीजे पहले अराम से तो देखिए अभी जिस purpose के लिए हमारे पास simple microscope है उसका purpose क्या था चीजों को magnify करना तो आखिरी कितना magnification करता है हमारे लिए यह calculation करने जा रहे हैं लोग तो magnifying power क्या हुई जो भी पड़ी थी लेट बीटा भी अंगल सब्सेंडर बाइदा इमेज ए डश बी डश ए डश बी डश ने हमारी आखों पर कितना एंगल बनाया बीटा आखिर लेंस की और किले लेट बीटा इस दा इंगल सब्सेंडर बाइध डी आई फिगर अवे फास्टेंदे आफ़ें एंड एंटल इसमें देखे हमने अब्जच्ट लिया और अप्जच्ट को कहा रखा यह D डिस्टेंस दूर था आमारा इमेज तो हमने डिस्टेंस दूर ही रखा आब समझाती है यह दोनों एंगिल हमारे पास में आ गए तो हमारे पास अगर यह आ गए तो मैंनिफिकेशन या मैंनिफाइंग पावर क्या बना वही चीज़ लिए एंगल से टेंड़ इमेज अठाई अपॉन एंगल से टेंड़ आपजेट एट आई बन प्लेज़ डैट इस के लिए तो यहां पर बीटा ऑपन अलफा हो गया यह यही तो वैलू पड़ी है आप क्योंकि अलफा बीटा काफी छोटे एंगल से चोटा अब्जेक्ट है इसको अम दोग देख रहे है तो अलफा बीटा चोटा है तो उस केस में बीटा है चोटे एंगल के लिए आप चोटे एंगल के लिए बीटा हुआ तो टेंग बीटा की वैलू क्या है यह देखिए बीटा है तो होता है प्रपंडिकुलर अपॉन बेस तो यह प्रपंडिकुलर हो गया एबी और बेस हो गया एओ तो यह हो गया एबी यह हो गया एओ प्रप एलफा के बराबर हमारी वैलू तो वैलू क्या बनी यह वैलू बनी एबी अपॉन डी एबी कहां से निकल के आई देखिए एबी निकल के प्रपेंडिकुलर और एबी ए जो भी पॉइंट बोलेंगे उसे लिख देंगे कैप्टल दी तो कि यह जी पर बन रही है इन दोनों क आप में क्या आया डी अपॉन ओए वैलू डाल दी इसके इंदर अब देखिए बट हीर ओए इसकर तो यू जो ओए है हमारा ये ये डिस्टेंस कितना है ये यू है इस लेंस के लिए तो ही वैलू बनी एम इसकर तो डी अपॉन यू एक बेसिक फॉर्मला हमारे आत में आ वहाँ पर वाज़े से फॉर्म ड़ेन्स हैंस अगह लगा सकते हैं हमको अबजेक्ट मालूम इमेज मालूम ठीक तो लेंस फॉर्मला होता है ये वैलू क्या बन गई यह विवदा माइनस दी यह यहां से नाप यह पॉल से माइनस दी यू माइनस यू और इसको विद्ट प D, V की जगह आगया माइनस D, और माइनस 1 upon minus U और यह हो गया 1 upon F, तो U कितना हुआ? 1 upon U is equal to 1 upon D plus 1 upon F अब हम यहाप पे क्या करते हैं? हम लोग D upon U निकाल D से मल्टिप्लाई कर दीजे इसको तो D upon U is equal to 1 plus D upon F यह value हमको मिल गई, अब इस value को putting this value of D upon U in equation number 1 यह equation number 31 में value पूट कर देंगे हम लोग अब अरे यह निकाला लगसे भी तो magnification power इसलिए बताई थी दुमको object यहाँ नापा उसके बाद D रख करके देखा हमने कितना angle बना रहा है compare कर रहे हो ना क्या definition थी magnifying power की comparison में, बताओ आगे और एक condition थी same distance, तो same distance कैसे करोगे ऐसे ही तो करोगे जब देख लिया तो उसको उतार के रख दिया object पास में इस समय थोड़ी तो बिना लेंज हडा चुके हो तो अगर वैलू में रखी आपने वैलू तो आम आ गई एम और डी अपॉन यू जो वैलू यह रखी थी यहाँ पे वैलू डाली तो बन गया वन प्लस डी अपॉन एफ यह वैलू बनी अब देखिए एक basic formula हमारे पास और आ गया नौ वी शाल सब्स्ट्यूट ओनली दी नुमेरिकल वैलू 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 अफ दी एंद एफ दस M is positive erect image इसमें जो वैलू मिलेगी हम इस नुमेरिक वैलू डाल देंगे जिससे हमारी M हमाईशा positive मिले क्यों होगी erect image बन रहा है अब देखिए यह भी एक note बड़ा important it is also clear from above discussion that shorter the focal length higher the magnification देखिए अगर आपसे पूछा जाता है question कि इसमें F की value shorter क्यों ली जाती है तो इसलिए shorter ली जाती है जितना short छोटा कर देंगे उतना M कितना होगा है बड़ा हो जाएगा आपका objective ही M को बड़ा करना आप magnification ज़्यादा चाहते हैं इसलिए यह short focal length का lens होना चाहिए अभी देखिए अब इसमें case बनेंगे कादे उसको भी देखते हैं हम लोग case 1 ले लेते हैं if the eye is kept if the eye is kept at distance d at distance small d मा लीजे आख लेंज से एकदम चिपका के नहीं रखी इससे capital d distance पर रखी है तो उस situation में क्या होगा जो वी हमारा है वो बंजेगा माइनस दी माइनस दी के दी हमारा क्या होगा दी यहां से आता है क्या पूरा ठीक और उपर से स्मॉल डी आ गया तो capital d माइनस स्मॉल डी और magnification ने magnifying power क्या बन जाएगी और M विल बी 1 प्लस d माइनस d अपॉन f तो एक केस तो यह बना के केस बहुत basic वाला है कहां कि लेंस में एकदम से आपनी चिपका के नहीं रखी है थोड़ा सा distance स्मॉल डी ले लिया तो यह formula आ गया magnification का अब दूसरा जो important formula और बनता इसके साथ case 2 to see with relaxed eye अगर हम relaxed eye से देखना चाहते हैं तो relaxed eye कब होती है हमारी जब object हाँ जब कोई चीज हम infinity पे देखते हैं तो हमारी आंकों पर strain एक्दम नहीं पड़ता है है तो हम अगर इमेज हम बना दे कहां है infinity पे तो रिलेक्स आई मिल जाएगे हमको उसके लिए क्या situation बने का देखिए दे इमेज ए डैश बी डैश शुट बी फॉर्म डैट शुट बी फॉर्म डैट शुट बी फॉर्म डैट इंफिनिटी और यह इंफिनिटी पे बनेगी कैसे जब इस object को कहा रख दे हम focus पे in this case in this case the object a b will be will be at the focus यानि यू इस इगल टू क्या हो गया एफ यू बन गया एफ उस case में हमारा formula क्या बन जाएगा पहला equation डी इस अगर डी अपॉन यू था तो डी अपॉन एफ आ गया यह formula बन गया relaxed आई के लिए क्या applications है इसके simple microscope के घड़ी वाले इसको यूज करते है watchmakers आपने देखा होगा जब बनवाने के भी घड़ी गया होंगे आखों में fit कर लेता है वह ऐसे करके और फिर बनाता है देखा आपने नहीं देखा नहीं देखा तो घड़ी पहनना शुरू कीजिए फिर खराब होग यूज करते हैं कि watch के अंदर wrist watch वेगरा में और गड़ियों में बहुत चोटे चोटे टाइनी पार्ट्स होते हैं वह ऐसे नहीं देखे जा सकते हैं उनको बड़ा करना पड़ेगा इसलिए वह यूज करते हैं और देखके बनाते हैं जोलरी शाप पर जाईए आप जोईलर fingerprint scanners आते हैं जो fingerprints पढ़ने के लिए डिटेक्टिव होते हैं या कभी ज़रूरत पढ़ जाती fingerprints को देखने के लिए तो आप उससे देख लेते हैं इस्टुजन्ट लोग जो होते हैं वर्नियर कलिपर की रीडिंग पढ़ते हैं इससे बहुत अगर फाइन है तो लेंस लगाके साफ तोर पर रीडिंग देख लेते हैं आपने ऐसे पढ़ ली तो बड़ा अच्छा किया है लेकिन यह सब इसके अप्लिकेशन हैं यह क्या है सिंपिल माइक्रोस्कोप इसमें अभी टेरिवेशन है तीन चार फॉर्मले निकले हैं आप देखिए पहला जो फॉर्मला निकला था बेसिक एम इसकर टू डी अपॉन यू फिर आपने एक बनाया था एम इसकर टू वन प्लस दी अपॉन एफ फिर रिलाइक्स डाय के लिए निकला हैं इसका टू डी अपन एफ और एक डी डिस्टेंस वाले के लिए निकला जिसमें आया वन प्लस दी माइनस डी अपन एफ तो यह सिंपिल माइक्रोस्कोप की पूरी कहानी होती है अभी हम लोग कंपॉंड माइक्रोस्कोप करेंगे फिर रोकेंगे इसको, compound microscope जल्दी हो जाएगा, क्यों? क्योंकि उसमें हम लोग basic सारी knowledge ले चुके हैं, तो यहां तक पहुचना है, फिर तुरंट सीधे इसी का advantage ले ले लेंगे हम लोग, ठीक है? अब compound microscope क्या होता है, उसके लिए 4-6 लाइन ही लिखनी पड़ेंगे, हमको दो lens लगते हैं, उसमें एक नहीं, ठीक? तो इसको मैं लिखता हूँ, और नोट करते रहे हैं, इसमें किसी को कोई discussion में कोई point लेना है, समझ मैं ही बाद? यह देखिए, यह compound microscope का figure है, अभी हम आपको explain भी कर देते हैं, और इसी explanation को यह लिखा हूँ है, इसमें देखिए, it consists of two convergent lens system, इस compound microscope में दो lens होते हैं, ठीक? O and E, एक है O, देखिए, यह lens है, दूसरा lens E, यह लाए है आपके पास, यह E, और यह O, यह लिखा भी हूँ है, यह E, एक sliding tube में fit होते हैं, tube होती हैं, जो outer tube होती है, उसमें लिखा होता है आपका, objective lens, objective जो lens होता है, यह, जो चीज हमको देखनी होती है, objective, object की तरफ focus रहता है, जो भी चीज हमको देखनी है, इसके सामने रखेंगे, तो इसको बोलते हैं, objective lens, इसका aperture छोटा होता है, इसमें लिखा भी होगा, as the lens focus, the object, it has short focal length, and short aperture, short focal length का मतलब आप जानते हैं, कि curvature इसका, ज़्यादा, बिल्कु ठीक कहे रहे हैं, और aperture का मैंचा, aperture किसे बोलते हैं, इसकी diameter को, है ना, तो उसका aperture भी कम, तो objective lens हमारा कैसा होगा, short focal length, और इसका aperture भी कम, और क्योंकि ये हमेशा, object की तरफ focus रहेगा, इसलिए इसका नाम डाला गया, objective lens, दूसरा जो lens रहता है, हमारा eye piece, वो इसके comparison में, इसका aperture, और focal length थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन इसके comparison में ज़्यादा होती है, इसलिए आपको दिखाई पढ़ रहा ही, थोड़ा बड़ा बनाया मैंने, किताबों में भी बड़ा भी बना रहता है, तो इसका aperture बड़ा है, और focal length, इसकी इतनी छोटी है, इसकी इससे बड़ी है, ठीके, और ये आपका जो लगा होता है, ये inner tube में fit होता है, ट्यूब होगी ना, एक अंदर चलेगी एक बाहर, तो बाहर वाली tube में लगा रहेगा आपका objective, और inner tube में लगा रहेगा, eye piece, eye piece क्यों बोलते हैं, क्योंकि इससे आप देखते हैं, आपके करीब होता है, आप लगा के देखते हैं ना इसमें, तो ये eye piece कहलाता है, और आखें इसके बाजू में आपकी आखें रहेंगी, जिससे आप देखेंगे, इसमें क्या हो रहा है, ये आपको समझाते हैं, फिर हमारा काम basically, तो ये introduction है, description है, हमें mainly क्या चीज़ चाहिए, description के बाद, magnifying power, ठीक, तो इसमें हो क्या रहा है, ये objective है, इसके सामने हम लोगों ने, एक object को place कर दिया है, A, B, उस object का एक image बनता है, हमारा, A-B-, जो कि इस focal length के अंदर है, इसमें, अगर अंदर है, तो आपको मालूम है, कि इसकी enlarge image बनाएगा ये, है ना, और ये इसने क्या किया, इसकी enlarge image बना दी, जो की A double dash, B double dash है, और ये इतना छोटा था, और इतना बड़ा हमें दिखने लगा, ठीक है, इस IPS को बड़े लेने का, पर्चर बड़े लेने का reason क्या होता है, कि इससे जितनी भी रेज हम ले पा रहे हैं अंदर, हम चाहते हैं अधिकतर रेज, मिल जाए, एक issue आता है, अकसर, आपके आवाईबा में भी पूछा जाएगा है, टीचर पूछता है, कि जब हम लोग object को देखते हैं, तो वो चमकदार रहता है, रोशनी डाल सकते हैं, object रखा, बल्ब लगा दिया, रोशनी पढ़ गई, दूब में लेके बैठ गए, चमक ने लगा, लेकिन जो image हम लोग देखते हैं, वो बहुत bright नहीं होती, अगर वो धूमिल क्यों हो जाती, वो धूंदली नहीं कहा रहा हूं, धूमिल, समझ रहे हैंना, brightness कम हो जाना उसकी, उसकी brightness कम जो आती है, और जादा brightness कम अगर हो जाएगी, तो आप के लिए मुश्किल होगा किसी को देख पाना, अंदेरे में तोड़ी कुई दिखता है कुछ तो ऐसा क्यों होता है इसा इसलिए होता है कि यह जो object है माली जी यह object हमारा एक centimeter का है ठीक एक centimeter में इससे आने वाली एक हजार rays है मैं कुछ होगी example के तौर हजार rays है इसने हजार capture की इसको भेजी हमने परचर बड़ा लगा दिया और मान लिया कि हजार के 해 स्थार हमने ले लिन एकर निकले की तो जरूर कुझ लेकिने मौन लेते हैं चलो इस डायकिशन में हजार को पकड़ निकंढ ली अब मितना बड़ा कहा है इतना बड़ा और इतना बड़ा तो तुसमें कितनी रेस थी ? 1000 इतने में 1000 देना पड़ेगा आपको एक्जामनर को यह जवाब देना पड़ेगा इक्जामनेशन में और यही बास समझने पढ़ेगी यही कॉंसेट है बादपकड़ में आई एक संटीमीटर में हजार रेस और वही दस संटीमीटर में भी हजार रेस चमकदार कौन एक संटीमीटर वाला इसके कंपरेशन में और यह काफी डिम हो जाए गा तो ये परिशानी आती है अभी हम कर रहे हैं ना उसके काम चल रहा है ये A- और B-ड़ ड़ अमने construction से A-B- A-B के बराबर काटके निकाल लिया क्यों काटके निकाल लिया क्योंकि हमारा magnifying power क्या कहता है A की जगा पर दोनों चाहिए तो एक ही जगा पर image बन गए एक ही जगा पर object के बराबर काट लिया compare कर देंगे इसलिए कि बास समझ में आई आप satisfied है चले आगे ये समझ पाई पूरी कानी ये क्या पढ़ रहे हम लोग इसमें दो lens होते है किसका परचर छोटा होता है शा जवाब दीजे तो मज़ा आता पढ़ानें पिर हाँ बताईए रिया aperture किसका छोटा inner side की बाती नहीं दो तरह की नाम रखे गए इसमें चालू कौन से दो नाम रखे गए objective and eye piece eye piece किसे बोलते हैं जो आग के पास होता है उसमें क्या सूचना objective जो object के पास होता है उसी विज़े से नाम रखा उसका है ना तो किसका परचर छोटा है लो objective का परचर छोटा focal and चोटी उसके comparison में eye piece की बड़ी तो ये description समझ गए और मोटा मोटा diagram भी आप समझ गए इस diagram में एक दो बाते और कर लेते हैं हम लोग जब इन्होंने छेडी दिये बात animation ने देखिं कंस्ट्रक्शन से हमने क्या किया a double dash और इसी के बराबर a b के बराबर इतना portion cut कर लिया अपने हाथ में काग लिया अपर अब देखिं ए double dash और ट्रिपिल बी ट्रिपिल डैश यह कितना angle बना रहा है यहाँ पर alpha यह हमारी आख है microscope में आख तो पीछे ही रखते हैं तो आख में अंगल बना चाहाई यह angle गिने चाहाई यह angle गिने बात बराबर इसमें कोगी कोई distance नहीं एलफा और यह image कितना angle बना रहा है यहाँ पर कि देखे पूरा बीटा यह alpha था और यह बीटा था और एम क्या होगा alpha पॉन बीटा अब उसी को compare करना है हमको तब हम magnifying power निकाल लेंगे और magnifying power क्यों निकालना है तो कि इस device का objective ही है हम तो इस device से बड़ा देखना चाहते हैं ताकि कितना बड़ा देख पाएंगे यह में calculate करना पड़ेगा physics में हर चीज calculate करनी पड़ती है क्या कि है तो कितना है ठीक तो वह काम करेंगे हम लोग अब देखिए यहां पर यह जो value लिए हम लोगने इसको जो image पकड़ते हैं हम लोग तो अब हमें यहां पर क्या चीज देखनी है m is equal to beta upon alpha alpha क्या है लिख चुका हूँ beta क्या यह नहीं लिखा है तो इसको लिख लो यह समझ पा रहे हैं आप लिख लीजिए का नहीं भूल लाएंगे तो महीने बाद what is beta इशा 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 नीशा तो भी यह निदी को बीटा इस दा एंगिल सब्स्टेंडर वाई ऑब्जेक्ट नहीं इमेज इमेज कहां यह नीचे ऊपर नहीं नाम बताओ हाँ एडबल डाइश भी फाइनल इमेज यह है हमारे पास तो यह कितना एंगिल बना रही है देखिए यह बना रही है बीटा यह हम लिख दें लिखी लो एक लाइन लिखना है यह बीटा अब इलफा एंड बीटा आर स्मॉल छोटे एंगिल से हैं तो टैन बीटा इलफा नहीं लिखेंगे लिखे लो बगल में अरे आप लोग महान है भी देखिए गा दो महीने बाद हम इस गर्टू बीटा अपॉन इलफा यह तो समझी रहे हैं यह फॉमला पीछे से निकाला है तो यह बन गया 10 बीटा अपऌन टैन इलफा व्यलो बने 2 एडबल डश आपॉन एडबल डश इ अपॉन एडबल Ini ii be triple dash upon a double dash e it कहां से आया देखिए 10 beta 10 beta a double dash e double dash a double dash b double dash perpendicular mm upon I base a double dash e che base हो गया तो perpendicular upon base हो गया 10 10 एलफा 10 एलफा में आ गई यह एंगिल तो प्रपेंडिकुलर इस डे डेबल डैश बी ट्रिपिल डैश अपन एडबल डैश यह बन गया एंगिल का एलफा अब इन दोनों में देखिए ऊपर नीचे एडबल डैश बीडबल डैश कॉमन है अगर कॉमन है तो यह वैलू क्या में Christian के हमारे सामने आई अब देखिए आगे वाट इस डीडबल डैश बीडी टिर्पिल डैश हमारे किस के बराबर है ए感じ किसरे बार बार ऑइक कंस्रक्शन कट किया था आपने एज कि एन्ड य हमारे के बराबर कट किया है तो यह डाबड़ डीजी आपर म क्या बना मना- बी डबल डैश अपॉन एबी अब इसको हमने कैसे लिख लिया इसको ऐसे लिख लिया एडबल डैश बी डैश एडश इन्टू एडश बी डैश अपॉन एबी और यह देखी यह क्या बन गया यह बन गया magnification power of IPs into magnification power of objective lens यह बड़ा important relation हाथ लगा यह M.E. क्या एडबल डैश बी डैश अपॉन एडश बी डैश ठीक देखो समझ में आ रहा है यह नहीं आ रहा है तो यह M.E. into M.O. हो गया M.E. M.E. का मतलब magnifying power of IPs और magnifying power of objective lens तो M is equal to M.E. into M.O. यह relation establish हुआ यह क्या लिखा है इसको मैं लिखनी रहा हूं magnification power of IPs magnification power of objective lens अब आगे देखिए for M.O. for M.O. इसके लिए value लगाओ तो V आजाएगा V naught and U आजाएगा minus U naught M.O. का मतलब इससे बात की जा रही है तो V क्या बन गया V naught V naught का मतलब क्या है this one यहां से लेके यहां तक का V naught और यह बन गया U, U naught इधर वाला minus इधर वाला plus तो M naught कितना हुआ M naught की value होगे minus V naught upon U naught यह value M.O. की बनी and for M.E. M.E. के लिए क्या बना? M.E. के लिए अब हम calculate नहीं करेंगे M.E. के लिए पिछले सवाल में calculate किया है one plus D upon F.E. यह कहां से लेके आए? from previous derivation अभी जो simple IPC तो था वहां पर simple microscope में तो M.E. की value निगली थी 1 plus D upon F.E. यह value यहां से ले ली. अब हमारा capital M क्या बना? capital M की जगा अब हम लोग M.O. की value यहां रख देंगे और M.E. की value यहां रख देंगे equation number 1 में. तो यह value बन गई minus V.O. upon U. 1 plus D upon F.E. यह हमारा final formula निगला. compound microscope का. और length of the tube की आएगी? ट्यूब में लगा है न? तो length of the tube यह numerical इस पर मनते हैं इसलिए समझना जरूरी है. length of the tube का मतलब है इसके इसके बीच का distance को distance कितना बनेगा? वो बनेगा V naught जहां पर यह बन रहा है plus यह distance that is U.E. plus modulus sign में U.E. without sign length of the tube हो गई पूरी पूरी यही तो tube बनेगी किनारे किनारे लगाएंगे अब इसमें दो छोटे छोटे केसे relax die के लिए यह बहुती सरल केसे अनिमेशन relax die के लिए क्या होना चाहिए? हाँ M S का टू D upon F E पढ़ाता लास्ट में पिछले वाले प्रूफ में relax die का D upon F E निकाला था यहां पर रख दो तो M क्या बना? माइनस VO upon U O D upon F E यह relax die के लिए आ गया length of the tube क्या है यहां पर? VO और यह कहां बनेगा F पर? VO plus F E length of the tube बन गई relax die में क्या होगा? यह image कहां बना चाहिए? F E पर यह VO plus F E प्रियाइशू D के कि नहीं? क्या कहां से आगया V? यह V नहीं आगया, यह V not कौन करा कहां से आगया? यह V not यहां से आया बिटा length of the tube निकाल रहे हैं आप relax die के लिए यह image कहां बननी चाहिए? focus पर तो यह plus focus जोड़ों के तफ़ आगया length of the tube? नहीं? एक और अंतिम फॉर्मूला इस फॉर्मूले का क्या मतलब है? relation with the flow and length L यह length L animation कीशी इसकी है? ज्यान से पढ़िए, केले में पढ़ेंगे, मुश्किल जाएगी यह L क्या है? length of tube tube का मतलब दोनों सिरे पर lens लगे हुए है यहां पर देखिए U-Yoke क्या हो जागा? करीवन F-O हो जागा ले सकते हैं मोटे तोर पर V-O ले सकते हैं L के यह छोटे-छोटे हैं तो U-O को क्रीवन ले लिया F-O और इस V-O को ले लिया समझने के लिए L approximately तो यह formula क्या बन जाता है हमारे पास? M is called to V-O upon U-O D upon F-E खेर यह formula established किये यह relaxed I के लिए यह था ही हमारे पास यह ने L F-O की जगा रख दिया F-O और D upon F-E तो यह देखिए for higher magnification यह देखिए कि important चीज निकलती है जाते जाते इसको समझते जाहिएगा यह F-O upon U-O D upon F-E था minus sign तो चलो उल्टा बनना सीधा बनना उसके लिए यहां पर approximately U-O को F-O मान लिया और V-O को L मान लिया उस situation में V-O की जगा रख दिया L और U-O की जगा रख दिया F-O तो यह relation बन गया हमारा इस relation में फाइदा क्या होता है कि हमें सब कुछ पता होता है जो lens लगाया उसकी focal length पता है D पता है कहां पर चाहिए image और length of tube हमारे हाथ में तो इससे अगर magnification को हमें बड़ा करना है तो क्या बास समझ में आती है F1, F1 क्या होने चाहिए छोटे यह question आप क्या पूछा जाएगा कि इसका focal length छोटा क्यों रखते है बड़ा क्यों नहीं ले लेते तो जवाब है magnification तभी बड़ा मिलेगा और उसका यहाँ पर दिखाई पड़ रही बात और length of the tube कितनी लेनी है बड़ी लेकिन बड़ी लेने में कितनी बड़ी ले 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 उससे बड़ी नहीं लेते हैं लोग अरे जितनी हो से के में माइक्रोस्कोप लोगे बॉट्रों के तो सीडी लगा के बैटोगे यहाँ कितनी बड़ी ट्यूब ले लोगे बड़ी ट्यूब एक लिमिट में हो नीचे टेविल के उपर रखके देखेंगे इसके भी कई किसे हैं अभी नहीं बताएंगे आज ताहीम ज़्यादा हो रहा आपका यह तो यह यहाँ पर यह बात खतम हो जाती है यह क्या है माइक्रोस्कोप पी पूरी कहानी इसके बाद सेकेंड पॉर्शन बच्चे का टेलिस्कोप का तो टेलिस्कोप भी हमें नेक्स्टन पर करना होगा जाने से पहले पांच में में यह बता दीजिए पढ़ाई क्या क्या की चीज़ की हुई है आज हानी रुपमा का शुरू हुए दे जी ऑप्टिकल इस्टूमेंट क्या होते हैं हाँ हम लोग उससे मैंगनिफाई करना चाहते हैं शुरुआत किया था विज्वल एंगिल से हम लोग ने तो विज्वल एंगिल क्या होता निदी तो उससे क्या पता चलता है हमको एंगिल बनाता है विज्वल एंगिल बन गया आप क्या पता चला दुरगेश बता देगा एंगिल बड़ा हम कैसे पहचानते हैं हमारी आखे कैसे पहचानती कि कोई छोटा है बड़ा है लंबा है बहुत बड़ा है जितना जो एंगिल करता है एंगेल बड़ा साइज बड़ा एंगेल छोता तो साइज छोटा यह विज्जक बड़ा करने की करने का काम ऑप्टरेग इस्टुमेंट शर्मा करतेλαशन कम ऑफिकल इस्टुमेंट बेसिकली कौन से तो पढ़ रहे है माइक्रोश्कोप डेलिस्कोप फिर क्या एंगल सबस्टेंड़ वाई ऑप्जेक्ट अधा सेम डिस्टेंस कर रहे हैं लोग फिर उसके बाद हमारा सिंपल माइक्रोस्कोप है सिंपल माइक्रोस्कोप में एक ही लेंस होता है जिसका अपर्चर छोटा होता है ठीक और उसके मैंगनिफाइंग पावर और पे हम लोगने काम किया और देखा दो तिन फॉर्मुले निकल के आए थे फॉर्मुला प्रिहांशू क्या था me is equal to one plus d upon fe क्या f कह लीजए ipc है वो d जानते हैं क्या होता है least distance for distinct vision fe मतलब focal length of ips और relaxed i के लिए जब आया था तो शालू क्या आया था relax die के लिए नहीं था सोनम क्या था d upon fe या d upon f था relax die के लिए relax die का मतलब क्या होता जानमी जल्दी बताईए relax die कब होती है आपकी आखों पे एक दम strain ना पड़े कब होता ऐसा जब object infinity वह होता है तब आखों पे कोई strain नहीं पड़ता है relax die होती है जितने पास की चीज़ आप देखेंगे उतने ही हाँ और क्या पड़ा इसके बाद यह formula बता दिया आपने फिर compound microscope पड़ा compound microscope में अकाश मौरिया कितने लेंज होते हैं उन दो लेंजों का नाम क्या होता है objective आई पीस अंश का objective किसे बोलते हैं उसकी focal length कम होती ही कि ज्यादा कम क्यों कम होती है सही कह रही है लेकिन क्यों कम होती है क्योंकि ज्यादा magnification तभी मिल पाएगा हमने formula लिकाल के चेक कर लिया है सब ठीक है यह देखिए कम करेंगे तभी बढ़ेगा उसके बाद magnifying power देखा और formula निकला फिर उसके बाद तो रिद्धी क्या formula निकला M.E. into M.O. एक relationship, important relationship आई M.E. क्या होता है अरिया वाट इस अमी अरे तो बताओ तो हार इत्दी M.E. क्या होता है Magnification of I.P.s और M.O. Magnification of objective lens M.E. into M.O. को बाद formula निकला क्या formula हाता है M.E. into M.O. तो बता चुकी है वो आगे पी क्यों निकला बताओ Relaxed eye के लिए नहीं नॉर्मल बताओ 1 प्लस D अपॉन F.E. पूराना वाला कॉपी कर देना और क्या है Minus V.O. upon U.O. into 1 प्लस D upon F.E. है ना उसके बाद क्या था उसका Relaxed eye के लिए था अंच का Relaxed eye के लिए क्या formula निकला V.O. upon V.O. upon V.O. upon F.E. क्या है यह? पालो Minus V.O. upon U.O. D.O. upon F.E. वाला क्या है दी? Ria. वाला क्या वाला क्या? इस्टेंस अब्जेक कहा है अरे ध्यान दीजे भाई इशा हाँ लीस डिस्टेंस अफ और अफ डिस्टिंक्ट विजन वो मिनिमम डिस्टेंस जहां तक आखें हमारी साफ तोर पे दो चीजों को डिस्टिंगुश कर सकती हैं पच्चिस संटिमीटर होती नॉर्मल इमिन विंग के लिए यह बिल्कुल बना कैसे होगा यह इस पर अभी यह जो पढ़ा है जो नुमेरिकल्स बनते हैं एक तो आपकी किसमत अच्छी होगी सीधे बन जाए और दूसरा इसके इंदर के बात कहा अगर पेपर में तोड़ा बारी पना गया जो कि आएगा इस बार तो उसमें आपको सीधे फॉर्मूला बेस नहीं देगा फिर वो समझ में आ रही है यहां देदेगा फिकर यहां की तो यह अगर पढ़े रहेंगे तो कर पाएंगे आप इसलिए अराम से लिखा भी रहें पता भी रहें रिवाइस भी करा रहें और अगर उसको पहचानेंगे नहीं देन देन इट विल भी डिफिकल्ड मजा नहीं आएगा आपको फिर